हेलो फ्रेंड्स, एक नई रेसिपी के साथ आपका फिर से welcome है Cook with Imrana में। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करूँगी, जिसका नाम है क्रिस्पी पनीर बर्गर। ये बर्गर खाने में बहुत ही मज़ेदार होता है। चलिए इसे बनाना हम स्टार्ट करते हैं। बर्गर बनाने के लिए मैंने पाभर पनीर लिया है, जिसके मैंने स्क्वायर शेप में चार पीसेस कर लिए हैं। बड़े बड़े मैंने पीसेस करे हैं, इस तरीके से देखिए। अब एक फोक लेकर उसे मैं दोनों साइड से इस तरीके से गोद लूँगी। इस तरीके से करने से मसाला जो है पनीर के अंदर अच्छी तरीके से चला जाएगा और पनीर हमारा अंदर से भी स्पाइसी बनेगा। अब इसमें हम हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून कुटा भुना ज़ीरा ऐड करेंगे इसमें हम। ये बर्गर खाने में बहुत ही मज़ेदार होता है, आप ज़रूर ट्राई करें इसे। अब इसमें हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून नमक। मैंने आधा नींबू लिया है, नींबू के बीज निकाल दिए हैं। अब इस आधे नींबू के रस को भी हम चारों पीसेस पे निचोड़ देंगे। अब मसाले को हम अच्छी तरीके से पनीर पर लगा देंगे इस तरीके से देखिए। दोनों साइड से अच्छे तरीके से हम मसाले को पनीर पर मल देंगे। अब पनीर को हम ढककर एक साइड में रख देंगे। अब हम लेंगे एक बड़ा बर्तन और उसमें हम डालेंगे तीन अंडे। बहुत ही मज़ेदार हुआ था। अब इसमें हम ऐड करेंगे फोर पिंच नमक, फोर पिंच ऐड करेंगे इसमें लाल मिर्च का पाउडर। अब इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मैंने देखिए बर्गर बन लिया है, इसे हम बीच में से कट कर लेंगे इस तरीके से देखिए। मैंने यहाँ पर प्लेन वाले कॉर्नफ्लेक्स लिए हैं, इसको हम बारीक चूरा कर लेंगे।
मैंने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है और उसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल को हम गरम कर लेंगे।
अब हमने जो बर्गर बन काटा था, पहले हम बन को लेकर उसको अंडे में डिप करेंगे और फिर हम इसे कॉर्नफ्लेक्स से कोट कर लेंगे इस तरीके से देखिए।
ऑयल जब गर्म हो जाए तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर दें। इन्हें हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है।
इसी तरीके से हम सारे बर्गर बन जितने भी हमें बर्गर बनाना है उन्हें इस तरीके से काट कर पहले आप अंडे में डिप करें और फिर कॉर्नफ्लेक्स में कोट करके इस तरीके से फ्राई कर लें। मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करें। देखिए फ्राई हो चुका है। इसी तरीके से आप सारे बर्गर बन फ्राई कर लें। अब गैस पर हम पैन को रखेंगे और उसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून मक्खन। मक्खन को हम थोड़ा सा मेल्ट कर लेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पनीर। हमने जो मसाला लगाकर पनीर रखा था उसे हम ऐड कर देंगे और इन दो इसे दोनों साइड से पलट पलट कर हम इसे फ्राई कर लेंगे। इसे हम हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। देखिए इस तरीके से दोनों साइड से पलट कर हम फ्राई कर लेंगे। अब हम बर्गर तैयार करेंगे। देखिए हमारा पनीर भी तैयार हो चुका है। सबसे पहले हम बर्गर बन लेंगे और उस पर हम लगाएँगे burger mayonnaise. One tablespoon burger mayonnaise लगा देंगे इस तरीके से। अब उस पर हम रखेंगे लेटस लीफ। अगर आपके पास लेटस लीफ नहीं है तो आप पत्ता गोभी को बारीक बारीक कट करके भी रख सकते हैं। अब जो हमने पनीर फ्राई किया था वो रख देंगे।
और ऊपर वाले बर्गर बन पर हम लगाएँगे ओरिजिनल मेयोनीज और इसे इस तरीके से हम पनीर के ऊपर रख देंगे। लीजिए, हमारा क्रिस्पी पनीर बर्गर तैयार है। ये खाने में बहुत ही मज़ेदार होता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी लेकर आऊँगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।